हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका ABC ACADEMY पर। फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में आप टॉप थर्टी क्वेश्चन अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था BIHAR SPECIAL से आप देखने वाले हो। आपको टोटल सिक्सटी क्वेश्चन देखना है अठारह सौ सत्तावन के क्रांति से, जिसमें कि आज के इस क्लास में टॉप थर्टी क्वेश्चन है और डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, आप पार्ट टू इसका देखिए। टॉप सिक्सटी क्वेश्चन देखने के बाद आपको एक भी सवाल के लिए नहीं सोचना है आपके सड़सठवीं बीपीएससी और सीडीपीओ के लिए या फिर BIHAR SPECIAL से जो सवाल आता है उसके लिए अठारह सौ सत्तावन के क्रांति में टॉप सिक्सटी क्वेश्चन के अलावा आपको एक भी सवाल नहीं छूटने वाला है। तो आइए देखिए आज का पहला सवाल। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय कुंवर सिंह की उम्र थी, आपको सबसे पहले उनका एज बताना है, वो कितने वर्ष के थे। ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा, उस वक्त पचहत्तर वर्ष के थे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान बाबू कुंवर सिंह के अनुयायी थे कौन थे बताना है। देखिए अमर सिंह, रथभंजन सिंह और जय श्री कृष्ण, ये तीनों थे। तो ऑप्शन नंबर डी आपका हो जाएगा उपरोक्त सभी। फ्रेंड्स एक बात आप ध्यान देंगे, जब आप बीपीएससी या फिर सीडीपीओ का एग्जाम देंगे तो उस वक्त आपको ऑप्शन नंबर एक ई भी आएगा, जिसमें कि रहेगा इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर ई चूज कर, ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपको कौन सा, तो एक से अधिक वाला चूज करना पड़ेगा, या नहीं तो फिर ऑप्शन अगर ऐसा नहीं दे तो उपरोक्त सभी आपको टिक करना है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने कहा कि कुंवर सिंह ने अपने को आरा क्षेत्र का शासक घोषित कर दिया है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, सैमुअल ने कहा था। ध्यान रखेंगे, सैमुअल ने कुंवर सिंह के बारे में बताया कि उन्होंने आरा क्षेत्र का शासक अपने आप को घोषित कर दिया था। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान किसने गया एवं सासाराम के बीच संचार व्यवस्था को स्थापित कर दिया? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब, अमर सिंह ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने कुंवर सिंह की सेना को पूरी तरह पराजित किया? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही जवाब, विंसेंट आयर ने कुंवर सिंह की सेना को पूरी तरह से क्या किया था, पराजित किया था। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार में कंपनी सरकार के विरुद्ध विद्रोह करने वाले नानक सिंह मुख्यतः कहाँ के जमींदार थे? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही जवाब, नवादा के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान कहाँ, मतलब कह रहा है कि कहाँ की बत्तीसवीं एन आई की दो कंपनी और पांचवीं इरेगुलर कंपनी ने विद्रोह कर दिया था? ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, भागलपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान किस पर विद्रोहियों के पक्ष में काम करने का संदेह अंग्रेजों ने किया?
तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, दरभंगा महाराज के विरुद्ध किया था। देखिए, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान दरभंगा महाराज पर विद्रोहियों के पक्ष में काम करने का संदेह डाउट था किसको? अंग्रेज को था। Option number B. Next question है, बिहार के शाहाबाद जिला में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान कहाँ के राजा ने अंग्रेजों की सहायता करने का वचन दिया? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, डुमराव के राजा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के विद्रोही और डकैती के आरोपी गुनी झा संबंधित हैं, बताना है किस चीज़ से। सवाल को अच्छे से समझ लीजिएगा, फिर अपना जवाब दीजिएगा। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, भागलपुर से वे संबंधित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान बिहार से क्रांतिकारियों के नेता कौन थे? फ्रेंड्स, ये वाला सवाल काफ़ी ज़्यादा इजी है, 2017 में यह सवाल आपका आया था बीपीएससी में। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बाबू कुंवर सिंह थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जगदीशपुर के किस व्यक्ति ने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विप्लव में क्रांतिकारियों का नेतृत्व किया? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, कुंवर सिंह। यह सवाल आपका 2007 और 2008 के जो बीपीएससी एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया था। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अली करीम, लुप्पू अली खां, मीर अली रंगरेज कहाँ के अठारह सौ सत्तावन के विद्रोही नेता थे? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, पटना के नेता थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार के किस नदी तट का किनारा अठारह सौ सत्तावन की विद्रोहियों का गवाह बना? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सोन नदी, सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोही नेता सरनाम सिंह कहाँ के थे? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही जवाब, रोहतास के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान राजगीर पर कब्जा कर लिया था? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, हैदर अली, सही जवाब। देखिए 9 अक्टूबर, अगर आपसे डेट पूछ ले तो 9 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को हैदर अली को फांसी पर चढ़ा चढ़ा दिया गया था। ध्यान रखिएगा, 9 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को किसको? हैदर अली को फांसी दे दिया गया था। यह सवाल भी पूछ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहाँ खुशहाल सिंह के नेतृत्व में अठारह सौ सत्तावन में विद्रोह हुआ था?
ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी सही जवाब, वजीरगंज। अगर यह पूछ ले कि यह है कहाँ पर तो ध्यान रखना है कि नवादा में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन में रजवाड़ों का विद्रोह कहाँ हुआ? फ्रेंड्स ध्यान रखेंगे हर एक सवाल काफ़ी ज़्यादा वीवीआई है। टोटल 60 क्वेश्चन आपको अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से देखना है और आप 100% अपने आप को टेंशन फ्री फिर समझिएगा। अगर आप सारे क्वेश्चन पे कमांड कर लेते हैं तो आपको पता है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से एक या दो सवाल हर साल बीपीएससी में बिहार से पूछा ही जाता है, तो आप उस हिसाब से अपने आप को तैयार कर लीजिएगा। क्या हो जाएगा? नवादा इसका सही जवाब। बिहार में अठारह सौ सत्तावन में जो रजवाड़ों का विद्रोह हुआ था वह नवादा में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोहियों ने गया जेल पर कब कब्जा कर लिया था? तो डेट ध्यान रखना है 3 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को किया था। ठीक है, 3 अगस्त अठारह, अठारह सौ सत्तावन को अठारह सौ सत्तावन में विद्रोहियों ने गया जेल पर कब्जा किया था। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार के गया, अरवल, नवादा और औरंगाबाद में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोही नेता थे, कौन थे? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा जीवधर सिंह। ध्यान रखेंगे जीवधर सिंह गया, अरवल, नवादा और औरंगाबाद के मेन नेता थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? देखिए यह सवाल समझिएगा क्यों मैंने यहाँ पे डाला, क्योंकि 2019 में पता है आपको, इसका जवाब जरूर पता होगा, कुंवर सिंह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे क्या हो जाएगा सही जवाब। ध्यान रखेंगे कि बहुत ज़्यादा ये वीवीआई क्वेश्चन है 2019 में, जो कि आपका पैंसठवीं बीपीएससी हुआ है, अभी जस्ट उसका रिजल्ट आया है, उसमें यह सवाल पूछा गया था। तो देखिए, और इसमें ऑप्शन नंबर ई भी दिया हुआ था, क्योंकि अब ऑप्शन नंबर ए भी आने लगा है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, जगदीशपुर में किसने बंदूकें एवं गोला बारूद बनाने का कारखाना स्थापित किया था? तो option number D Kunwar Singh सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जगदीशपुर में अठारह सौ सत्तावन में किसके नेतृत्व में समानांतर सरकार की स्थापना की गई थी? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा अमर सिंह। ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, कंफ्यूज मत करिएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा सिंह सिंह यहाँ पे आ रहा है, तो कंफ्यूज नहीं करना, दो चार नाम ही है, उसको आपको कंट्रोल अपने अपने माइंड पे कर लेना है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, जगदीशपुर में अमर सिंह के नेतृत्व में स्थापित सरकार का प्रधान था। तो फिर से ऑप्शन नंबर ए समझिएगा, हर किस, किशन सिंह थे। देखिए जगदीशपुर में अमर सिंह के नेतृत्व में जो स्थापित सरकार का गठन किया गया था उसका हेड किसको बनाया गया था? तो हरि किशन सिंह को। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से बिहार का कौन सा भाग अप्रवाहित रहा था?
तो मुंगेर हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे मुंगेर। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, केवल पाँच सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के दौरान बिहार में कहाँ के लोगों को आभास हुआ कि मानो देश से सरकारी प्रशासन समाप्त हो चुका है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब, तिरहुत के लोगों को लगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवध के शाह ने कुंवर सिंह को फरमान दिया था जिसका संबंध था, कहाँ से संबंधित था वो? आजमगढ़ से। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के पहले कुंवर सिंह को किस वर्ष षड्यंत्र में शामिल होने का संदेह था? देखिए 1845-46 ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। समझिए थोड़ा सा, उस टाइम में पटना के जो प्रमंडल के कमिश्नर थे, नाम था उनका विलियम टेलर। सवाल पूछ लेगा तो बताना है विलियम टेलर। उन्हीं के अकॉर्डिंग 1845-46 में पटना और उसके आसपास के लोगों ने अंग्रेजों के खिलाफ मतलब षड्यंत्र रचा था, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा सही जवाब, जिसमें कि कुंवर सिंह भी शामिल होने का उनको संदेह था। देखिए पटना में अठारह सौ सत्तावन के विप्लव के नेता कौन थे बताना है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका बी हो जाएगा, पीर अली सही जवाब। आज का लास्ट क्वेश्चन है, कुंवर सिंह को किस राज्य के राजा ने अपने राज्य में प्रवेश की अनुमति नहीं दी थी? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, रीवा के राजा सही जवाब। देखिए रीवा का जो राजा था उन्होंने, वो अंग्रेज के प्रति काफ़ी ज़्यादा होता है ना लॉयल था, वफादार था, इसलिए उसने अपने राज्य में कुंवर सिंह को प्रवेश करने की अनुमति नहीं दी। मगर उसके बाद वहाँ के लोगों ने, रीवा के लोगों ने कुंवर सिंह को बहुत ज़्यादा मतलब सहयोग किया और उसके बाद इतना सहयोग उनको मिला कि वहाँ पर राजा को मतलब राजा को डर कर अपने परिवार को छोड़कर राजधानी से कहीं बाहर जाना पड़ा। कहाँ गया उसका कोई हिसाब नहीं मिला किसी को। तो फ्रेंड्स अभी आपने पार्ट वन क्लास में टॉप थर्टी क्वेश्चन देखा, आशा करता हूँ क्लास आपको अच्छा लगा होगा। पार्ट टू इसका आप जरूर देख लीजिएगा, जिसमें कि और थर्टी क्वेश्चन है। टोटल सिक्सटी क्वेश्चन पे आप अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से कंट्रोल कर लीजिए। उसके अलावा आपको एक भी सवाल नहीं मिलने वाला है जो आपको नहीं पता हो। तो इसी के साथ इस क्लास को यहाँ पे ख़त्म किया जा रहा है। आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो चैनल के साथ बने रहिएगा, अपना प्यार देते रहिएगा। फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत थैंक्स।